अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप ओमान में रहते हो और ओमान के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, सबसे पहले जो खबर जो ओमान से आ रही है, तो दोस्तों ओमान पुलिस यानी रॉयल ओमान पुलिस की तरफ से ये कहना है कि जब बैन का वक्त होता है, यानी दोस्तों जब लॉकडाउन लगाया जाता है शाम में, उस वक्त आपको ट्रैवल भी करना मनाही है। अब जहां भी ट्रैवल करना चाहते हो आप देख लीजिए कि कितना डिस्टेंस है और कोशिश कीजिए कि जब बैन जब लगाया जाता है, लॉकडाउन जब शाम में लगाई जाती है, तो उससे पहले आप जहां पे जाना चाहते हो अपने डिस्टेंस से आप पहुंच पाओ। तो रॉयल पुलिस रॉयल ओमान पुलिस की तरफ से क्लियर कहना है कि जब लॉकडाउन लगाया जाता है उस वक्त आपको ट्रैवल करना मना है, उस वक्त ट्रैवल करना आपके लिए बैंड है। अगली खबर साथियों जो आ रही दोस्तों वो आ रही ओमान स्विमर की तरफ से। दोस्तों बताना चाहूँगा आपको, जैसा कि पता है कि जापान टोक्यो में दोस्तों ओलंपिक का वहाँ ओलंपिक चल रहा है जिसमें सभी देशों ने उसे पार्टिसिपेट किया है। तो दोस्तों अच्छी खबर ये ओमान से ये आ रही है कि ओमान के एक स्विमर है जिसका नाम है ईसा अल अदवी साहब अदवी, जिन्हें जिन्होंने वहाँ पे ओलंपिक गेम में ओलंपिक गेम टोक्यो में दोस्तों काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है और उसे अवार्ड भी दिया गया है। तो दोस्तों ये ओमान के लिए काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि ओमान ओमान ने भी इस बार ओलंपिक में मेडल बहुत ही इंशाअल्लाह ताला लेकर आएगा। अगली खबर साथियों जो आ रही है वो सिंगापुर से वैसे है दोस्तों, पर आपके लिए जानना जरूरी है। तो साथियों गवर्नमेंट सिंगापुर गवर्नमेंट ने ये अनाउंसमेंट किया है कि सितंबर के महीने से क्वारंटाइन फ्री कर दिया जाएगा पूरे सिंगापुर के लिए। यानी दोस्तों यदि आप ओमान से या फिर किसी भी देश से सिंगापुर जाना चाहते हो तो आपको क्वारंटीन रहने की वहाँ पे ज़रूरत नहीं होगी, वो बिल्कुल फ्री कर दिया जाएगा। पर दोस्तों इसमें शर्त कुछ कुछ लगाए जाएंगे, कुछ नियम होगा, कुछ कानून होगा, उसी के तहत देखते हुए दोस्तों ये फैसला लिया जाएगा। फिलहाल दोस्तों ये अभी नहीं होगा, ये सितंबर के महीने में होगा। अभी जुलाई चल रहा है, अगस्त के बाद सितंबर जब आएगा उस महीने से ये कानून लागू हो सकता है। अगली खबर साथियों जो आ रही है वो दोस्तों मौसम विभाग की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया, यानी ओमान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया। साथियों आप लोगों को तो पता है कि वहाँ की मौसम जो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे थंडर स्ट्रोम उठा, यानी दोस्तों बाढ़ वगैरह तूफान वगैरह जो आया है उससे काफ़ी लोग नुकसान, काफ़ी चीज़ों का नुकसान हुआ, काफ़ी लोग मारे भी गए, काफ़ी लोग लापता भी है और अभी भी उन लोगों की बॉडी को लगातार ढूंढा जा रहा है पर मिल नहीं रहा है। तो दोस्तों ये साइक्लोन क्यों उठा, इसके लिए दोस्तों वहाँ पे वहाँ के वहाँ के इन्वायरमेंटल जो है director of centre environmental studies research centre के सुल्तान कोबूस यूनिवर्सिटी से ये बयान आया है कि अरेबियन अरेबियन सी से दोस्तों ये साइक्लोन जो है वो उठा है, वहीं से ये एक्टिविटी स्टार्ट हुई है। और बताया जा रहा है अभी कुछ दिन और तक वहाँ पे कहीं कहीं इसका खतरा बना रहेगा, कहीं पे भी ये तूफान जो वगैरह फिर से आ सकता है, तो सावधान रहने के लिए सभी को कहा गया है। अगली खबर साथियों जो आ रही है बहुत ही अच्छी खबर दोस्तों आ रही है, बताना चाहूँगा साथियों आपको करीब करीब ओमान में दो बीस लाख लोगों को वैक्सीनेटेड वहाँ पे किया जा चुका है, जो कि बताया जा रहा है दो मिलियन, यानी दो मिलियन दोस्तों बीस लाख होता है, तो बीस लाख अब तक वहाँ पे लोगों को वैक्सीनेटेड किया जा चुका है।
जो कि दोस्तों रिप्रेजेंटिंग तिरपन percent of the target population के हिसाब से कंप्लीट हो चुका है। कुछ लोगों को वहाँ पे एक डोज लगाया गया है, कुछ लोगों को दो डोज लगाया जा लगाया गया है। तो दोस्तों ये धीरे धीरे जो काम वो चल रहा है और बहुत ही जल्दी बताया जा रहा है इंशाल्लाह पूरी कंप्लीट हो जाएगी। अगली खबर साथियों आ रही है वो उम्रा को लेकर है। तो दोस्तों सऊदी सऊदी हुकूमत ने एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट किया गया। यदि दोस्तों आप उम्रा करना चाहते हैं तो अगस्त के 9 अगस्त के बाद से आप सऊदी में जाके वहाँ पे उम्रा कर सकते हैं, पर उसमें शर्त ये रखा गया है कि आप फुल्ली वैक्सीनेटेड होना चाहिए। तो दोस्तों जो भी लोग उम्रा करने के बारे में सोच रहे थे तो उम्रा करने जा सकते हो, पर आपको फुल्ली वैक्सीनेटेड होना चाहिए, तभी आप जाके उम्रा कर सकते हो। अगली अपडेट दोस्त, दोस्तों जो आ रही है वो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों अगली जो अपडेट है वो लॉकडाउन को लेकर है और वहाँ के हालात को लेकर है। तो दोस्तों जब से आप वहाँ पे लॉकडाउन लगाया गया है इवनिंग का, यानी शाम में जो लगाया जाता है शाम पाँच बजे से लेकर सुबह चार बजे तक, तो वहाँ पे एमओपीएच का ये कहना है कि जब से लॉकडाउन लगा है तब से वहाँ पे ओमान की जो हालात है काफ़ी सुधर रहे हैं। वहाँ पे केसेस लगातार ड्रॉप करे यानी गिरता जा रहा है। तो उम्मीद जताया जा रहा है बहुत ही जल्दी ओमान में फिर से नॉर्मल नॉर्मल लाइफ हो जाएगा। हो सकता है लोगों को आना जाना का प्रक्रिया भी शुरू की जा सकती है यदि दोस्तों नॉर्मल हो गया तो। तो ये कुछ अपडेट थी, कुछ खबर थी जो ओमान से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।